राजघाट पुलिस ने चोरी के सामान के साथ तीन अभ्युक्तों को ग्रिफतार किया है जिसके संबन्द में S.P.C.T. सुनम कुमार ने बताया कि मुक्बिर की सूशना पर तीन अभ्युक्तों को बैकून दाम घाट से ग्रिफतार किया गया है जिनकी पहचान संगम सोनकर, पुत्र रामा सोनकर, निवासी गालन टोला, ट्रांसपोर नगर थाना राजघाट, दूसरा राजचोहन पुत्र, स्वरगी राजी इंडर चोहन, निवासी मुक्तिश्वर नातमंदी, चीपी नगर, थाना राजघाट सहित अन्य बाल आपशार्यों को पुलिस अभिरक्षा में लिया गया, जिसके पास से एक बजाज मैकसिमा ओचो, वा एक्सोच्यासी किलो, एक्सोदस ग्राम तामबा, पंद्रा किलो, तिनसोचालिस ग्राम जस्ता बरामद हुआ है स्पी सिटी ने बताया कि अभियुक्तों के ऊपर मुकदनप पंजकृत कर जेल भेज दिया गया, करिफ्तार करने वाले पुलिस ट्रीम में, राजघार थाना प्रभारी, ररधीर कुमार मिश्रा, स्वाचेम प्रभारी, प्रदीप शर्मा, टीपी नगर चौकी प्रभारी अनुप कुमार मिश्रा, हेट कॉंस्टेबल अरूर खरवार, कॉंस्टेबल करुनापती तिवारी, दुर्गेश मिश्रा, मंगल दीप यादो, देवी इंद्रियादो, अंकित कुमार बिंद शामिल रहें इस संबन्ध में गोरखपूर नियूस से बात करते हुए, इस पे सिटी सुनम कुमार ने कहा राजगार थाने में चोर गिरफतार किये हैं, ये लोग दुकानों में चोरी करते थे और थोड़ा-थोड़ा ही समान चुराते थे ताकि माली को शक्त ना हो, और फिर इसको जाकर कबाडियों को बेज देते थे ये तीन लोग गिरफतार हुए है, संगम, सोनकर, राज़ो, चोहान और तीन बाल अपचारी हैं के साथ प्रwn तीन बाल चुराए हैं के साथ बाल चुराए हैं के साथ